हेलो दोस्तों, हिंदी व्याकरण का जो टॉपिक है दोस्तों समास, तो उसके निचोड़ में आपका वेलकम है दोस्तों। तो आज डिस्कस करेंगे समास की परिभाषा, समास के भेद जो कि छह प्रकार का है और इसके सभी उदाहरण के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और हमें कमेंट करके बताना दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगता है दोस्तों। और दोस्तों गारंटी देता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद में आपको समास का दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो।
सबसे पहले समास की परिभाषा देख लेते हैं। तो दो या दो से अधिक शब्दों के विभक्त चिन्हों आदि के लोप करके शब्दों के मेल से बना हुआ पद समस्त पद कहलाता है और इसे ही हम समास कहते हैं। जैसे कि हम देख लेते हैं, जैसे कि समस्त पद है पीताम्बर, तो पीताम्बर में पहला पद कौन सा है? पीत, और दूसरा पद कौन सा है? अंबर। तो पीताम्बर, पीत है अंबर जिसका, ये इसका समास विग्रह हो गया। पीत है अंबर जिसका, ये इसका समास विग्रह हो गया, ये समस्त पद है पीताम्बर। ऐसे ही दाल रोटी देख लेते हैं, तो पहला पद है दाल और दूसरा पद है इसमें रोटी, तो दाल और रोटी हो जाएगा इसका समास विग्रह। तो इस प्रकार से हम समास विग्रह करते हैं। अब देख लेते हैं समास कितने प्रकार का होता है, मतलब इसके कितने भेद है। समास के भेद, तो समास छह प्रकार का होता है। पहला है अव्ययीभाव समास, दूसरा है कर्मधारय समास, तीसरा है द्विगु समास, चौथा है द्वंद्व समास, पांचवा है बहुव्रीहि समास और छठा है तत्पुरुष समास। तो इन सभी के बारे में अब डिटेल से देख लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं अव्ययीभाव समास के बारे में। तो इसकी परिभाषा है समस्त पद का पहला पद अवयव हो जिसमें समस्त पद ही अवयव बन जाए तो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जैसे समस्त पद है इसका आजीवन, तो आजीवन में इसका विग्रह हो जाएगा जीवन पर्यंत, तो पहला पद क्या बन गया इसका? अवयव बन गया। इस कारण से ये पूरा ही पद कौन सा बन गया? अवयव पद बन जाता है, इसलिए इसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। और भी इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे यथाशक्ति, तो शक्ति के अनुसार इसका विग्रह हो जाएगा। नेक्स्ट समस्त पद है भरपेट, तो पेट भरकर हो जाएगा। नेक्स्ट है अनुरूप, तो रूप के योग्य हो जाएगा। नेक्स्ट है यथाशक्ति, तो इसका समास विग्रह हो जाएगा जितना शीघ्र हो सके। नेक्स्ट है दिन भर, तो इसमें हो जाएगा सारे दिन इसका समास विग्रह हो जाएगा। नेक्स्ट है हाथों हाथ, तो हाथ ही हाथ में ये इसका समास विग्रह हो जाएगा। नेक्स्ट है यथाक्रम, तो क्रम के अनुसार इसका समास विग्रह हो जाएगा। नेक्स्ट है निर्विवाद, तो बिना विवाद के इसका समास विग्रह हो जाएगा। नेक्स्ट है अनजाने, तो बिना जाने हुए। नेक्स्ट है यथा समय, तो जो समय निर्धारित हो। नेक्स्ट है निर्विकार, तो बिना विकार के। नेक्स्ट है प्रतिदिन, तो दिन दिन इसका हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रत्येक, तो इसका एक एक हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रतिवर्ष का समास विग्रह वर्ष वर्ष हो जाएगा। मतलब जहाँ पर प्रति लग लिखा हुआ है वहाँ पर जो दूसरा जो पद है दिन, वह हो जाएगा इसमें दिन दिन एक एक और वर्ष वर्ष। नेक्स्ट है आमरण तो मरण तक, आजन्म तो जन्म पर्यंत। नेक्स्ट देखते हैं आयु पर्यंत तो आयु के अंत तक। नेक्स्ट है यथाविधि तो विधि के अनुसार। नेक्स्ट है सक्षम तो आंख के सामने या अक्षी के सामने। नेक्स्ट है बेचैन तो बिना चैन के। नेक्स्ट है यथासंभव तो जितना संभव हो। नेक्स्ट है प्रतिक्षण तो हर क्षण। तो ये सभी थे अव्ययीभाव समास के उदाहरण। तो इन सभी को आपको याद कर लेना है और समझ लेना है इनका समास विग्रह, क्योंकि दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। डायरेक्ट आपको शब्द दिया जाएगा, जैसे यथाशक्ति दे दिया तो शक्ति के अनुसार इसका समास विग्रह हो जाएगा और इसमें कौन सा समास है, इसमें अव्ययीभाव समास है। इस प्रकार से आपको आंसर करना है। अब बात करते हैं कर्मधारय समास। सेकंड है हमारा कर्मधारय समास। तो इसकी डेफिनेशन है, इस समास में दूसरे पद बोले तो उत्तर पद प्रधान होता है, किंतु पूर्व पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य बोले तो संज्ञा का कार्य करता है। मतलब जो दूसरा सेकंड पद होगा वह इसमें प्रधान पद कहलाएगा। जैसे इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, समस्त पद यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे इसका विग्रह लिखा हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं श्वेतांबर। तो श्वेत है अंबर जिसका, श्वेत है अंबर जिसका, इसमें कर्मधारय समास हो जाएगा। नेक्स्ट है मधुहास, तो मधु सम है जो हास, इसमें हो जाएगा कर्मधारय। नेक्स्ट है दुष्कर, दुष्कर्म, तो इसका हो जाएगा दूषित है जो कर्म। नेक्स्ट देख लेते हैं सतपुरुष, तो सतपुरुष में हो जाएगा सत है पुरुष। नेक्स्ट हो जाएगा पुरुष रत्न है, तो पुरुष है जो रत्न के समान। नेक्स्ट हो जाएगा चरण कमल, तो नीला है जो कमल के समान। नेक्स्ट है नील कमल, नीला है जो कमल। नेक्स्ट है नील गाय, तो नीली है जो गाय। नेक्स्ट है रक्त कमल, तो रक्त है जो कमल। नेक्स्ट है महापुरुष, महान है जो पुरुष। नेक्स्ट है खाद्यान्न, खाद्य है जो अन्न। नेक्स्ट है लोहा पुरुष, तो लोहा जैसा शक्तिशाली पुरुष। नेक्स्ट है सज्जन, तो सत है जो जन। नेक्स्ट है पीताम्बर, तो पीत है अंबर। नेक्स्ट है महात्मा, तो महान है जो आत्मा। नेक्स्ट है चंद्रमुख, तो चंद्र के समान है जो मुख। नेक्स्ट है महर्षि, तो महान है जो ऋषि। नेक्स्ट है नीलाकाश, तो नीला है जो आकाश। नेक्स्ट है द्विगु समास, तो जिस समास में प्रथम पद संख्यावाचक विशेषण होता है तथा पूर्व पद प्रधान होता है उसे द्विगु समास कहते हैं। मतलब जो पहला पद आएगा उसमें कोई नंबर आएगा, मतलब कोई संख्या सूचक शब्द आएगा। तो इसका देख लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे है त्रिलोक, तो त्रि में क्या आ रहा है, तीन आ रहा है, तीन लोकों का समूह इसका समास विग्रह हो जाएगा। तो पहला जो शब्द है वह संख्या सूचक है, इसलिए इसमें द्विगु समास हो जाएगा।
नेक्स्ट है चौराहा, तो चार राहों का समूह। नेक्स्ट है सप्तऋषि, तो सात ऋषियों का समूह। नेक्स्ट है त्रिफला, तो तीन फलों का समूह। नेक्स्ट है चौपाई, तो चार पदों का समूह। नेक्स्ट है अष्टाध्यायी, तो आठ अध्यायों का समूह। नेक्स्ट है पक्षद्रय, तो दो पक्षों का समूह। नेक्स्ट है षड रस, तो छह रसों का समूह। नेक्स्ट है चौमासा, तो चार मासों का समूह। चौथा समास है द्वंद्व समास। तो इस समास की डेफिनेशन है, जिस समस्त पद में दोनों पद प्रधान हो तथा विग्रह करते समय एवं तथा और और आदि लगे हो तो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। और समस्त पद के मध्य योजक चिन्ह रहता है, मतलब इसमें क्या रहेगा, डैश का चिन्ह रहेगा, यानी कि पूर्व पद और जो अंतिम पद है उसके मध्य ये योजक चिन्ह बोले तो डैश का चिन्ह रहेगा। और इसका जब विग्रह करोगे आप तो एवं तथा और और शब्द आएंगे। तो इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि समस्त पद और विग्रह है, तो समस्त पद है भाई डैश बहन, यानी कि भाई योजक चिन्ह बहन, तो इसका हो जाएगा भाई और बहन, मतलब बीच के अंदर कौन कौन से शब्द आएंगे, एवं तथा तथा और, ये तीनों शब्द आएंगे द्वंद्व समास में। तो इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, मतलब भाई भी प्रधान है और बहन भी प्रधान है, तो इसमें दोनों पद प्रधान होंगे। इस को देखने की यही विशेषता है। और जहां पर भी योजक चिन्ह लगा हो वहां पर द्वंद्व समास इसका आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं धनी निर्धन, तो धनी और निर्धन। नेक्स्ट है रात दिन, तो रात और दिन हो जाएगा। नेक्स्ट है पूर्व पश्चिम, तो पूर्व और पश्चिम हो जाएगा। नेक्स्ट है नर नारी, तो नर और नारी हो जाएगा। नेक्स्ट है जन्म मरण, तो जन्म और मरण हो जाएगा। नेक्स्ट है अन्न जल, तो अन्न और जल हो जाएगा। नेक्स्ट है राधा कृष्ण, तो राधा और कृष्ण हो जाएगा। नेक्स्ट है पेड़ पौधे, तो पेड़ और पौधे हो जाएगा। नेक्स्ट है भला बुरा, तो भला और बुरा हो जाएगा। नेक्स्ट है वेद पुराण, तो वेद और पुराण हो जाएगा। नेक्स्ट है ऊंचा नीचा, तो ऊंचा और नीचा हो जाएगा। नेक्स्ट है चल अचल, तो चल और अचल हो जाएगा। नेक्स्ट है माता पिता, तो माता और पिता हो जाएगा। नेक्स्ट है देशज विदेशज, तो देशज और विदेशज हो जाएगा। नेक्स्ट है सुख दुख, तो सुख और दुख हो जाएगा। नेक्स्ट है हार जीत, तो हार और जीत हो जाएगा। नेक्स्ट है दाल रोटी, तो दाल और रोटी हो जाएगा। नेक्स्ट है हानि लाभ, तो हानि और लाभ हो जाएगा। नेक्स्ट है सीताराम, तो सीता और राम हो जाएगा। नेक्स्ट है जल थल, तो जल और थल हो जाएगा।
नेक्स्ट है पाप पुण्य, तो पाप और पुण्य हो जाएगा। नेक्स्ट है दूध दही, तो दूध और दही हो जाएगा। नेक्स्ट है राज रंक, तो राज और रंक हो जाएगा। नेक्स्ट है छोटा बड़ा, तो छोटा और बड़ा हो जाएगा। तो ये सभी द्वंद्व समास के उदाहरण है। मतलब कहाँ पर भी आपको योजक चिन्ह डैश लगा हुआ मिल जाए तो वहाँ पर द्वंद्व समास हो जाएगा। इस प्रकार से आपको बताना है और समास विग्रह में और शब्द लगाना है। नेक्स्ट बात करते हैं बहुव्रीहि समास के बारे में। तो बहुव्रीहि समास की डेफिनेशन देखते हैं। तो जिस समस्त पद में कोई पद प्रधान नहीं होता और जो अपने पदों से भिन्न किसी संज्ञा का विशेषण होता है उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो बहुव्रीहि समास की एक विशेषता है कि इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता और जो पद होता है वह किसी संज्ञा का संज्ञा का विशेषण होता है। जैसे एग्जाम्पल हम देख लेते हैं इसके, पीताम्बर, तो पीताम्बर में पीत है अंबर जिसका, तो ये किसको डिनोट कर रहा है? कृष्ण भगवान को डिनोट कर रहा है। मतलब ये विशेषण है, संज्ञा का विशेषण बन गया, यानी कृष्ण भगवान को ये शब्द है पीताम्बर। नेक्स्ट है दशानन, तो दश है आनंद जिसके, तो कौन है? रावण। नेक्स्ट है चतुर्भुज, तो चार, चार है भुजाएँ जिसकी, तो ये विष्णु भगवान के लिए कहा गया है। मतलब विशेषण आएगा इसमें, जो भी आप इसका विच्छेद करोगे, चार है भुजा जिसकी, तो किसके लिए कहा गया है? विष्णु के लिए। नेक्स्ट है त्रिलोचन, तो तीन है लोचन जिसके, तो शंकर भगवान के लिए कहा गया है। है शूल पाणी, तो शूल है पानी में जिसके वह, तो शंकर भगवान है। नेक्स्ट है चतुरानन, तो चार है आनंद जिसके वह, तो ये ब्रह्मा जी के लिए कहा गया है। नेक्स्ट है लंबोदर, तो लंबा है उधर जिसका, तो गणेश जी के लिए कहा गया है। नेक्स्ट है वीणा पाणी, तो वीणा है हाथ में जिसके, तो ये सरस्वती के लिए कहा गया है। नेक्स्ट है चंद्रशेखर, तो चंद्र है शिखर पर जिसके, तो ये शंकर भगवान के लिए कहा गया है। तो इस प्रकार से आपको नेक्स्ट बात करते हैं तत्पुरुष समास और छठा समास के बारे में बात करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन है, तत्पुरुष समास में द्वितीय पद प्रधान होता है। तत्पुरुष समास के उपभेद पूर्व पद में लगे हुए कारक चिन्हों के नाम से किए जाते हैं। तो तत्पुरुष समास है उसके छह उपभेद है, मतलब कर्म तत्पुरुष समास, करण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास, संबंध तत्पुरुष समास और अधिकरण तत्पुरुष समास। तो इस प्रकार से छह भेद है तत्पुरुष समास के। तो एक वन बाई वन सभी को देख लेते हैं। पहला है कर्म तत्पुरुष समास। तो कर्म तत्पुरुष समास में क्या होता है, जो को जो शब्द है उसका लोप करने से बने समास को कर्म तत्पुरुष समास कहते हैं। यानी कि जो कारक चिन्ह है को, उसका अगर लोप कर दिया जाएगा तो उससे जो समास बनेगा उसे तत्पुरुष समास कहेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं हम, स्वर्ग प्राप्त, तो स्वर्ग को प्राप्त, अगर को का यहाँ पे लोप, लोप कर दोगे तो शब्द कौन सा बनेगा? स्वर्ग प्राप्त। जहां पर को का लोप हो जाता है वहां पर कर्म तत्पुरुष समास होता है। नेक्स्ट है शरणागत, तो शरण, शरण को आगत। नेक्स्ट देख लेते हैं मुँह को मुँह तोड़, तो मुँह को तोड़ने वाला, तो इसमें को का अगर लोप कर दोगे तो मुँह तोड़ बन जाएगा। नेक्स्ट है सर्वज्ञ, तो सबको जाने वाला। नेक्स्ट है मांस भक्षी, तो मांस को खाने वाला। नेक्स्ट है ग्रहागत, तो ग्रह को आगत। नेक्स्ट है चिड़ी मार, तो चिड़ी को मारने वाला। नेक्स्ट है गगनचुंबी, तो गगन को चूमने वाला। नेक्स्ट है नरभक्षी, तो नरों को खाने वाला। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम करण तत्पुरुष समास में। तो इसमें क्या होता है, जो कारक चिन्ह है से, से का लोप होने से जो समास बनता है उसमें तत्पुरुष समास होता है। तो एग्जाम्पल इसके देख लेते हैं हम। वाक्य शुद्ध, तो वाक्य से शुद्ध, तो यहाँ पर अगर से का अगर लोप कर दोगे तो वाक्य शुद्ध जो शब्द है वह बन जाएगा। तो मतलब जहाँ पर भी कारक चिन्ह से का लोप होता है तो वहाँ पर करण तत्पुरुष समास होता है। नेक्स्ट है नीति युक्त, तो नीति से युक्त। नेक्स्ट है अकाल पीड़ित, तो अकाल से पीड़ित। नेक्स्ट है पद दलित, तो पद से दलित। नेक्स्ट है रस सिक्त, तो रस से सिक्त। नेक्स्ट है मदमत, तो मद से मत हुआ। नेक्स्ट है श्रम साध्य, तो श्रम से साध्य। नेक्स्ट है ईश्वर प्रदत्त, तो ईश्वर द्वारा पदत प्रदत्त। नेक्स्ट है नेत्रहीन, तो नेत्रों से हीन। आचार कुशल, तो आचार से कुशल। नेक्स्ट है शरहत, तो शर से आहत। नेक्स्ट है मृदांध, तो मद से आंध। नेक्स्ट है जलाव्रत, तो जल से अव्रत। नेक्स्ट है अश्रु पूर्ण, तो अश्रु से पूर्ण। नेक्स्ट है शोकाकुल, तो शोक से आकुल। नेक्स्ट है मन घड़ंत, तो मन से घड़ा हुआ। नेक्स्ट है धन रहित, तो धन से रहित। तो दोस्तों इन सभी में करण तत्पुरुष समास है। क्यों है? क्योंकि इसमें सभी में से का लोप हो रहा है। आप देख पा रहे हो सब में से का लोप हो रहा है। तो एग्जाम में कभी भी आ जाए, कोई भी शब्द आ जाए, अगर उसका समास विग्रह करने पर अगर से का लोप होता है तो उसमें करण तत्पुरुष समास होता है। ये आपको नोट कर लेना है। संप्रदान तत्पुरुष समास, तो इसमें जो कारक चिन्ह है के लिए, के लिए का लोप करने से बने समास को संप्रदान तत्पुरुष समास कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। रसोई घर, तो रसोई के लिए घर, तो यानी जो के लिए जो शब्द है जो कि एक कारक चिन्ह है उसका यहाँ पे लोप कर देंगे हम, इसको हटा देंगे तो र, कौन सा शब्द बनेगा? रसोई घर, और इसका विच्छेद कर देंगे तो रसोई के लिए घर। नेक्स्ट है राह खर्च, तो राह के लिए खर्च। नेक्स्ट है सभा मंडल, तो सभा के लिए मंडल। नेक्स्ट है डाक गाड़ी, तो डाक के लिए गाड़ी। नेक्स्ट है गुरु दक्षिणा, तो गुरु के लिए दक्षिणा।
नेक्स्ट है सभा भवन, तो सभा के लिए भवन। नेक्स्ट है स्नान घर, तो स्नान के लिए घर। नेक्स्ट है मार्ग व्यय, तो मार्ग के लिए व्यय। नेक्स्ट है विद्यालय, तो विद्या के लिए आलय। देशभक्ति, तो देश के लिए भक्ति। नेक्स्ट है यज्ञ वेदी, तो यज्ञ के लिए वेदी। नेक्स्ट है देवालय, तो देवता के लिए आलय। नेक्स्ट है रणभूमि, तो रण के लिए भूमि। नेक्स्ट है माल गोदाम, तो मालों के लिए गोदाम। नेक्स्ट है न्यायालय, तो न्याय न्याय के लिए आलय। नेक्स्ट है सत्याग्रह, तो सत्य के लिए आग्रह। तो दोस्तों इन सभी में संप्रदान तत्पुरुष समास है, क्योंकि के लिए जो शब्द है उसका लोप हो रहा है समास विग्रह करने पर, तो ये सभी आपको नोट कर लेना है, एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपादान तत्पुरुष समास। तो इसमें जो कारक चिन्ह है से, से का लोप करने पर बने समास को अपादान तत्पुरुष समास कहते हैं। तो जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, दूरागत, तो दूर से आगत, तो अगर से का लोप कर दोगे तो शब्द बन जाएगा दूरागत। तो अगर जो कहीं पर भी से जो कारक है उसका अगर लोप हो जाए तो वहां पर अपादान तत्पुरुष समास होता है। नेक्स्ट है रण विमुख, तो रण से विमुख। नेक्स्ट है भय भयभीत, तो भय से भीत। नेक्स्ट है आशातीत, तो आशा से अतीत। नेक्स्ट है ऋण मुक्त, तो ऋण से मुक्त। नेक्स्ट है धर्म विमुख, तो धर्म से विमुख। नेक्स्ट है पदच्युत, तो पद से च्युत। नेक्स्ट है दोष मुक्त, तो दोष से मुक्त। नेक्स्ट है जाति भ्रष्ट, तो जाति से भ्रष्ट। नेक्स्ट है पाप मुक्त, तो पाप से मुक्त। नेक्स्ट है जल रिक्त, तो जल से रिक्त। नेक्स्ट है पद भ्रष्ट, तो पथ से भ्रष्ट। नेक्स्ट है देश निकाला, तो देश से निकाला। नेक्स्ट है लोकोत्तर, तो लोक से उत्तर। नेक्स्ट है बंधन मुक्त, तो बंधन से मुक्त। तो इन सभी में अपादान तत्पुरुष समास है, क्योंकि यहाँ पर जो से शब्द है उसका लोप हो रहा है, तो ये आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट है संबंध तत्पुरुष समास। तो इसमें जो कारक चिन्ह है क की के का लोप होने से बने समास को संबंध तत्पुरुष समास कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, पराधीन, तो दूसरों के अधीन, यानी कि पर के अधीन। तो यहाँ पे जो शब्द आ रहा है के, के, का और क, इन शब्दों का अगर लोप होता है तो कौन सा समास होता है? संबंध तत्पुरुष समास होता है। नेक्स्ट है नगर सेठ, तो नगर का सेठ, यानी कारक चिन्ह है का, इसका लोप कर दोगे तो शब्द बन जाएगा नगर सेठ। नेक्स्ट है राष्ट्रपति, तो राष्ट्र का पति। नेक्स्ट है कन्यादान, तो कन्या का दान, मतलब जो कारक चिन्ह है का के, इनका लोप होता है तो संबंध तत्पुरुष समास होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं गोदान तो गो का दान। नेक्स्ट है हिमालय तो हिम का आलय। नेक्स्ट है भूदान तो भू का दान। नेक्स्ट है सेनाध्यक्ष तो सेना का अध्यक्ष। नेक्स्ट है रामचरित्र तो राम का चरित्र। नेक्स्ट है स्वर्ण पात्र तो स्वर्ण का पात्र। नेक्स्ट है राज दरबार तो राजा का दरबार। नेक्स्ट है देशवासी तो देश का वासी। नेक्स्ट है राजमाता तो राजा की माता। नेक्स्ट है उल्कापात तो उल्का का पात। नेक्स्ट है दीप शिखा तो दीप की शिखा। नेक्स्ट है अन्नदान तो अन्न का दान। नेक्स्ट है ऋषि कन्या तो ऋषि की कन्या। नेक्स्ट है सभापति तो सभा का पति। नेक्स्ट है गंगा जल तो गंगा का जल। नेक्स्ट है लोकनायक तो लोक का नायक। अधिकरण तत्पुरुष समास तो अधिकरण तत्पुरुष समास में जो कारक चिन्ह है में, पे और पर का लोप होने पर बने समास को अधिकरण तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं, आप बीती तो आप पर बीती तो यहाँ पर पर शब्द आ रहा है। नेक्स्ट है विद्या प्रवीण तो विद्या में प्रवीण, तो यहाँ पर दो शब्द हमने ले लिए दोस्तों, पर और में। इन दोनों शब्दों का अगर लोप हो जाए तो अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाएगा। आप बीती, आप पर बीती, विद्या प्रवीण, विद्या में प्रवीण। नेक्स्ट है पुरुष सिंह तो पुरुषों में सिंह। नेक्स्ट है डिब्बा बंद तो डिब्बे में बंद। नेक्स्ट है घुड़सवार तो घोड़े पर सवार। आत्मनिर्भर तो आत्म बोले तो स्वयं पर निर्भर। नेक्स्ट है गृह प्रवेश तो गृह में प्रवेश। नेक्स्ट है कविराज तो कवि में राजा। नेक्स्ट है नरोत्तम तो नरों में उत्तम। फलासक्त तो फलों में आसक्त। नेक्स्ट है ध्यान मग्न तो ध्यान में मग्न। नेक्स्ट है वनवास तो वन में वास। हेलो दोस्तों, अब देख लेते हैं जो समास के अन्य उदाहरण हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपका इससे रिवीजन भी हो जाएगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मुक्ति प्राप्त, तो मुक्ति प्राप्त का समास विग्रह हो जाएगा मुक्ति को प्राप्त, और जो समास का नाम हो जाएगा वो हो जाएगा कर्म तत्पुरुष समास, क्योंकि यहाँ पर जो को जो कारक चिन्ह है उसका लोप हो रहा है। नेक्स्ट है वन गमन, तो वन को गमन, तो इसमें हो जाएगा कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट है सुखदायक, तो सुख को देने वाला, तो कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा। इन तीनों के अंदर ही को शब्द का लोप हो रहा है, यानी को जो कारक है उसका लोप हो रहा है, इसलिए यहाँ पे कर्म तत्पुरुष समास के ये तीनों उदाहरण हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं वर्णाहत, तो वर्ण से आहत, तो इसमें करण तत्पुरुष हो जाएगा। नेक्स्ट है चिंताग्रस्त, तो चिंता से ग्रस्त, इसमें भी करण तत्पुरुष हो जाएगा, क्योंकि जो से जो कारक है उसका लोप हो रहा है, इसलिए करण तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है भोजनालय, तो भोजनालय भोजन के लिए आलय, तो इसमें संप्रदान तत्पुरुष हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो के लिए है उस जो कारक है उसका लोप हो रहा है। नेक्स्ट है सेवा मुक्त, तो सेवा से मुक्त, तो इसमें अपादान तत्पुरुष हो जाएगा, क्योंकि जो से जो कारक है उसका लोप हो रहा है। नेक्स्ट है पानी ग्रहण, तो पानी का ग्रहण, तो इसमें संबंध तत्पुरुष हो जाएगा क्योंकि का शब्द का लोप हो रहा है। नेक्स्ट है शोक मग्न, तो शोक में मग्न तो अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा क्योंकि में कारक का लोप हो रहा है। नेक्स्ट है शुभागमन, तो शुभ है आगमन, तो इसमें हो जाएगा कर्मधारी समास हो जाएगा। नेक्स्ट है कुदृष्टि, तो कुलसित है जो दृष्टि, तो इसमें भी कर्मधारी समास हो जाएगा। नेक्स्ट है पूर्वापर, तो पूर्व और अपर, तो इसमें द्वंद्व समास हो जाएगा। नेक्स्ट है पशु पक्षी, तो पशु और पक्षी इसमें द्वंद्व समास हो जाएगा क्योंकि योजक चिन्ह लगा हुआ है और दोनों पद प्रधान है। त्रिदोष, तो तीन दोषों का समूह द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट है सप्त सिंधु, तो सात सिंधुओं का समूह, तो द्विगु समास हो जाएगा क्योंकि पहला पद संख्यावाचक है इसलिए इसमें द्विगु समास है। नेक्स्ट है पतित पावन, तो पतितों को पावन करता है, तो इसमें बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए दोस्तों।